रामायण में जितना महत्व प्रभु श्री राम और माता सीता का है, उतना ही महत्व श्री हनुमान जी का भी है। वास्तव में श्री हनुमान जी रामायण के बहुमूल्य रत्न के समान हैं। उनके बिना रामायण की कथा कभी पूरी नहीं हो सकती है। रामायण में हनुमान जी से जुड़े बहुत सारे प्रसंग हैं। उन्हीं प्रसंगों में से एक बहुत प्रसिद्ध प्रसंग है लंका दहन। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ज्योत्सना और आप देख रहे हैं हमारा धार्मिक चैनल Bhakti Sarovar. यदि मैं आपसे प्रश्न करूं कि लंका दहन किसने किया था तो आप मुझे क्या उत्तर देंगे? ज्यादातर लोग कहेंगे कि बजरंगबली हनुमान जी ने। लेकिन आज मैं इस कथा से जुड़ी आपकी इसी भ्रांति को दूर करने आई हूँ। वास्तव में हनुमान जी ने नहीं, बल्कि माँ पार्वती ने लंका दहन किया था। इससे संबंधित कथाएं आपको पौराणिक ग्रंथों में मिल सकती हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि माता सीता को ढूंढने की जिम्मेदारी हनुमान जी को दी गई थी। हनुमान जी ने अपनी इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छी तरह से निभाया और माता सीता को लंका की अशोक वाटिका में खोज लिया। इसके बाद रावण को दंड देने के उद्देश्य से हनुमान जी ने पूरी अशोक वाटिका को तहस नहस कर दिया और रावण के कई राक्षसों को मार दिया। जब हनुमान जी किसी के बस में नहीं आए, तब रावण के पुत्र मेघनाथ ने उन पर ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करके उन्हें काबू में किया और उनकी पूंछ में आग लगा दी। हनुमान जी ने अपनी इसी पूंछ से पूरी लंका को जलाकर रावण का अभिमान तोड़ दिया था। लेकिन धर्म ग्रंथों के अनुसार हनुमान जी की पूंछ में आग लगना और लंका दहन होना पहले से तय था। इससे संबंधित एक बहुत रोचक कथा है, जिसके बारे में आज मैं आपको अपने इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। त्रेता युग में जब विष्णु जी ने प्रभु श्री राम के अवतार के रूप में जन्म लिया, तो शिव शंकर जी ने भी उनका सेवक बनकर हनुमान जी के रूप में जन्म लेने का निर्णय लिया। जब माता पार्वती को शिव जी के इस निर्णय के बारे में पता चला तो वह दुखी हो गईं। उन्होंने भी शिव जी के साथ धरती लोक पर जन्म लेने का आग्रह किया, लेकिन शिव जी ने उन्हें समझाया कि हे उमा, मैं माँ अंजनी के बाल ब्रह्मचारी के पुत्र के रूप में जन्म लूंगा। उस रूप में मेरा और तुम्हारा मिलन संभव नहीं है। तब माँ पार्वती ने उनसे कहा कि हे भोलेनाथ, मैं आपकी पूंछ के रूप में आपके साथ रह सकती हूँ। इस प्रकार हनुमान में शिव और शक्ति दोनों का अंश होगा और जिससे वो परम शक्तिशाली होंगे। भगवान शिव शंकर ने उनकी इस बात को स्वीकार कर लिया और बाद में इसी पूंछ रूपी स्वरूप में पार्वती जी ने लंका दहन किया। लंका दहन के बारे में पुराणों में एक अन्य कथा भी बहुत प्रचलित है। इस कथा के अनुसार एक बार शिव शंकर भगवान और माँ पार्वती सुख चैन के साथ कैलाश पर विराजमान थे। तभी विष्णु भगवान माता लक्ष्मी के साथ कैलाश पर्वत पर भोलेनाथ जी और माता पार्वती से मिलने के लिए आए। कैलाश हिम से ढका हुआ पर्वत था और वहाँ हर समय ठंड रहती थी। उस दिन ठंड कुछ ज्यादा ही थी। माता लक्ष्मी ठंड से कांपने लगी। उन्होंने माता पार्वती को ताना मारते हुए कहा कि हे पार्वती, आप तो स्वयं एक राजकुमारी हैं, फिर यहाँ कैलाश पर्वत पर बिना किसी सुख के कैसे रह पाती हैं? माता पार्वती को बहुत कष्ट हुआ, लेकिन उन्होंने माँ लक्ष्मी से कुछ नहीं कहा। कुछ समय बाद जब विष्णु जी और लक्ष्मी माँ वहां से जाने लगे तो लक्ष्मी जी ने भोलेनाथ और माँ पार्वती को अपने धाम बैकुंठ लोक आने का निमंत्रण दिया। कुछ दिनों के बाद माता पार्वती और शिव जी बैकुंठ लोक पहुंचे। वहां के वैभव को देखकर माता पार्वती बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो गईं। वहां से वापस आने के बाद उन्होंने शिव जी से भी अपने लिए एक ऐसा महल बनवाने की मांग की। भोलेनाथ तो वैरागी थे, भला उन्हें महल और संपत्ति से क्या लेना देना, लेकिन वो माता पार्वती की इच्छा को अस्वीकार नहीं कर सकते थे। उन्होंने धन के स्वामी कुबेर जी को बुलाया और उनसे माता पार्वती की इच्छा अनुसार एक सुंदर महल का निर्माण करने के लिए कहा। कुबेर जी ने भी अपने दायित्व को बहुत श्रेष्ठ तरीके से निभाकर एक ऐसे महल का निर्माण कर दिया जैसा तीनों लोक में से कहीं भी नहीं था। वह महल पूरी तरह से सोने से निर्मित था और बेहद सुंदर था। माता पार्वती ने भी जब यह महल देखा तो उन्हें अपार प्रसन्नता हुई। एक बार रावण की दृष्टि इस महल पर पड़ी। उसने सोचा, इतना सुंदर महल, ऐसा महल तो मैंने तीनों लोकों पर कहीं नहीं देखा।
ऐसा महल तो मेरा होना चाहिए। परंतु जब रावण को पता चला कि यह महल किसी और का नहीं बल्कि स्वयं भोलेनाथ जी का है, और रावण जो स्वयं शिव जी का अनन्य भक्त था और इस बात से परिचित था कि वह महल को किसी भी परिस्थिति में बल से नहीं प्राप्त कर सकता, तो उसने एक युक्ति खोजी। वह जानता था कि शिव जी अपने नाम के अनुरूप ही बेहद सरल है। उनसे यदि कोई कुछ भी मांगता तो वो बिना कुछ सोचे समझे अपने भक्तों की हर एक इच्छा पूरी कर देते हैं। उनकी इसी सरलता का लाभ उठाने के लिए रावण ने एक ब्राह्मण का वेश धारा और सीधे शिव शंकर भगवान के पास पहुंच गया। शिव जी रावण को देखते ही पहचान गए। उन्होंने रावण से पूछा, हे ब्राह्मण देव, आपको क्या चाहिए? ऐसा पूछने पर ब्राह्मण रूपी रावण ने शिव जी से उनका महल मांग लिया। अब द्वार पर आए हुए ब्राह्मण को कोई चीज देने से मना करना अधर्म होता, इसलिए शिव जी ने तुरंत रावण को वह महल दे दिया। महल पाकर रावण बहुत प्रसन्न हुआ, लेकिन तभी उसे ध्यान आया कि ये महल तो माता पार्वती की इच्छा अनुसार बनाया गया है। यदि उन्हें इसके बारे में पता चला तो वो अत्यधिक क्रोधित हो जाएंगी। ऐसा सोचकर रावण ने भोलेनाथ जी से माता पार्वती को भी भिक्षा में मांग लिया और भोलेनाथ रावण को मना नहीं कर सके। माता पार्वती को जब इसके बारे में पता चला तो उन्होंने श्री विष्णु जी से अपनी सहायता की गुहार लगाई और भगवान विष्णु ने माता पार्वती की रक्षा की। इस प्रकार माता पार्वती तो रावण के साथ नहीं गईं, लेकिन रावण उनके सोने के महल को लेकर चला गया। माता को अपार पीड़ा का अनुभव हुआ और उन्होंने रावण को श्राप दिया कि उस महल का सुख रावण कभी नहीं भोग पाएगा और वो स्वयं इसमें आग लगा देंगी। और इसी श्राप के कारण ही माता पार्वती जी ने हनुमान जी की पूंछ के रूप में जन्म लिया और पूरी लंका को आग लगा दी। इस प्रकार माता पार्वती ने हनुमान जी की पूंछ के रूप में लंका का सर्वनाश किया। तो दोस्तों, आज का हमारा यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आपको यह बहुत पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करके हमें अपना सहयोग भी प्रदान करेंगे। ऐसे ही और अधिक रोचक धार्मिक कथाओं के लिए हमारा चैनल Bhakti Sarovar जरूर सब्सक्राइब करें। एक नए वीडियो के साथ जल्द ही दोबारा मिलेंगे। धन्यवाद।